नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.1 का प्रश्न 8 हम करने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, प्रश्न है, यदि तीन कॉट ए बराबर चार है तो जाँच कीजिए कि one plus tan square A बटा one plus tan square A, sorry एक इसमें से आ, जो ऊपर है यह माइनस है, one minus tan square A बटा one plus tan square A, क्या यह cos square A minus sine square A के बराबर है या नहीं है? हमें इसकी जाँच करनी है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों हम बना लेंगे एक समकोण त्रिभुज। जैसा कि आपको पता है, जहाँ भी त्रिकोणमितीय अनुपातों की बात आएगी वहाँ एक समकोण अवश्य बनेगा। तो इस त्रिभुज का जो नाम है वह इस प्रकार से लिखना है कि हमें कोण दिए गए हैं A A A, tan square A, sine A, cos A. इसका मतलब ये जो आधार के साथ कोण है यह ए होना चाहिए, तो इसे बी मान लेते हैं और इसे सी मान लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब जो प्रश्न है वह है तीन कॉट ए बराबर है चार के। तो यहाँ से कॉट ए किसके बराबर आएगा बच्चों? चार, तीन इसके साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो हो जाएगा भाग। और कॉट का फार्मूला होता है, यदि आपको याद हो तो बेस बटा परपेंडिकुलर। बच्चों आपको ये प्रश्न देखने में बड़े आसान लग रहे होंगे क्योंकि फार्मूले सारे मैं बोली जा रहा हूँ, base upon perpendicular, perpendicular upon base, ये आपको खुद याद करने पड़ेंगे बच्चों। तो कॉट ए होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर और उसका मान है ये। इसका मतलब बेस आ गया चार, परपेंडिकुलर आ गया तीन, तो बेस को लिख दो चार और परपेंडिकुलर को लिख दो तीन। अब त्रिभुज में दो भुजाएँ पता है तो क्या करेंगे हम, पाइथागोरस प्रमेय लगाकर तीसरी भुजा निकालेंगे। तो पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार देखिए हाइपो स्क्वायर बराबर होता है base square plus perpendicular square के। हाइपो नहीं पता, उसका नाम है एसी, तो एसी का स्क्वायर बराबर है बेस, बेस कितना है चार, तो चार का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर है तीन, तो तीन का स्क्वायर। चार का स्क्वायर होता है सोलह प्लस तीन का स्क्वायर होता है नौ, तो यानी कि सोलह और नौ हो गया पच्चीस, यानी कि एसी का होल स्क्वायर बराबर होगा पच्चीस। किसका स्क्वायर है बेटा? पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया तो एसी किसके बराबर आ गया है, पाँच के बराबर आ गया है। तो एसी जो है यह पाँच। इससे क्या होगा, ये पाइथागोरस प्रमेय लगाने से क्या हुआ, हमें त्रिभुज की तीनों ही भुजाएँ पता लग गई हैं। अब हम आते हैं अपने मेन प्रश्न पर, और मेन प्रश्न कहता है कि सिद्ध करो one minus tan square A, one minus tan square A upon one plus tan square A, यह बराबर होगा कॉस स्क्वायर ए के माइनस साइन स्क्वायर ए के बराबर होगा। तो बच्चों हम tan A, sine A, cos A ये तीनों ही पहले निकाल लेंगे, ठीक है बेटा। देखो कैसे, one minus tan A, tan का फार्मूला होता है परपेंडिकुलर बटा बेस, तो यानी कि तीन बटा चार होल स्क्वायर, टेन का स्क्वायर यानी तीन बटा चार का whole square upon one plus tan square A, one plus तीन बटा चार का होल स्क्वायर बराबर है cos square A minus sine square A. तो देखिए cos square A, cos, cos होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो बेस है चार, हाइपोटेन्यूज है पांच, तो कॉस हो गया base upon hypotenuse, cos square A यानी इसका square minus sine square A, sine होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर है तीन बटा हाइपोटेन्यूज है पांच, इसके स्क्वायर के बराबर। अब हमें इसे हल करना है बच्चों और देखना है कि लेफ्ट साइड राइट साइड के बराबर आती है या नहीं आती है। तो आइए देखते हैं। देखिए यहां पर है वन माइनस तीन का स्क्वायर होता है नौ बटा चार का स्क्वायर होता है चार चौके सोलह बराबर बटा एक प्लस ये वाला प्लस यहां लगाया, तीन का स्क्वायर होता है फिर से नौ बटा चार का स्क्वायर होता है सोलह, तो ये आ गया एक माइनस नौ बटा सोलह बटा एक प्लस नौ बटा सोलह। इसे हम हल करेंगे बच्चों, बराबर यहां है चार का स्क्वायर, चार चौके सोलह बटा पांच का स्क्वायर पांच पांच एक पच्चीस माइनस तीन का स्क्वायर नौ बटा पांच का स्क्वायर पच्चीस। हमें इसे हल करके देखना है कि लेफ्ट साइड इसकी राइट साइड के बराबर आती है या नहीं आती है। तो देखिए बच्चों, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन। इससे क्या होगा, सोलह और एक का लघुत्तम होता है सोलह, सोलह को एक से, सोलह को एक से भाग किया सोलह गुना एक सोलह माइनस सोलह को इस सोलह से भाग किया एक, एक को नौ से गुना किया नौ बटा, अभी हमने क्या किया है, मैं थोड़ा सा इसको अलग कर देता हूं कि ये ऊपर वाला स्टेप था, ये नीचे वाला स्टेप है इससे, ठीक है। मैंने पिंक लाइन सिर्फ इनको अलग अलग दिखाने के लिए लगाई है। तो आगे देखते हैं, नीचे भी बचा सोलह और एक का लघुत्तम आ जाएगा सोलह, सोलह को एक से भाग किया सोलह, सोलह गुना एक सोलह प्लस सोलह को सोलह से भाग किया एक, एक गुना नौ नौ बराबर पच्चीस और पच्चीस का लघुत्तम आ जाएगा पच्चीस, ऊपर पच्चीस को पच्चीस से भाग किया एक, एक गुना सोलह सोलह माइनस पच्चीस को पच्चीस से भाग किया एक, एक को ऊपर नौ से गुना किया नौ।
अब यहां देखिए क्या होगा कि यहां हर में सोलह है, यहां भी हर में सोलह है, सोलह से सोलह कट गया, बाकी क्या बच गया? सोलह माइनस नौ, सोलह में से नौ निकाल दो, सात बटा नीचे है सोलह प्लस नौ, सोलह प्लस नौ होता है पच्चीस बराबर, यहां सोलह में से नौ माइनस किया सात बटा नीचे है पच्चीस। तो देखिए लेफ्ट साइड राइट साइड के बराबर आ गई है, तो हम यह लिख देंगे left side left hand side बराबर है right hand side proved. Proved यानी हमने इसे सिद्ध कर दिया। यही हमसे पूछा गया था कि क्या one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर है cos square A minus sine square A के या नहीं। तो हमने लिख दिया लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड प्रूव्ड। तो बच्चों, हालांकि यह प्रश्न थोड़ा सा लंबा है लेकिन कठिन नहीं है। यदि आप ध्यान से सभी स्टेप्स को पढ़ेंगे, देखेंगे, समझेंगे तो आपको सभी स्टेप्स बहुत अच्छे से समझ आएंगे। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको कोई भी स्टेप ना समझ आया हो तो आप क्या कर सकते हो, वीडियो को थोड़ा पीछे ले जाकर दोबारा देख सकते हो, उससे आपको वह स्टेप दोबारा समझ आ जाएगा। नहीं समझ आया हो दो बार, तीन बार, चार बार वीडियो आपके पास है, जितनी बार चाहें इसको दोबारा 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 देख देख कर अच्छे से समझ सकते हैं। आशा करता हूं हमारा यह प्रयास आपको समझ आएगा। और इस प्रश्नावली के यदि आप अन्य प्रश्नों को भी समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर आप अन्य प्रश्नों के वीडियोस को देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं और अपनी नोटबुक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।